किसान साथियों 2022 की आपको हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। इस नए वर्ष में आपको काफ़ी अच्छी तरीके से फसल हो और काफ़ी अच्छे तरीके से आपको फ़ायदा मिले। बीते दो वर्षों में काफ़ी किसानों को नुकसान भी हुआ है इस महा कोरोना महामारी की वजह से, और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाला जो हमारा 2022 है इसके अंदर आ, ऐसी कोई घटना घटित ना हो, ये भी हम ध्यान रखेंगे। किसान साथियों, एक विशेष तरीके से मेरे आपके लिए एक सूचना रहेगी कि आप कहीं भी मंडी वगैरह में जा रहे हो या फिर किसी पब्लिक एरिया में जा रहे हो तो आप सोशल डिस्टेंस डिस्टेंसिंग का आप ध्यान रखें, बिल्कुल दूरी बनाकर रखें और मास्क अवश्य लगाएं और इस बात का विशेष तरीके से ध्यान रखें और अपने आप को सुरक्षित रखें। और इसी वजह से हम बच पाएंगे 2022 में और इस महामारी का प्रकोप हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो किसान साथियों, जिन जिन किसान साथियों ने अगर वैक्सीनेशन नहीं लगवाया है तो वैक्सीनेशन जरूर करवाएं और जिनने पहला टीका लगवा लिया है तो वो दूसरा टीका अवश्य करके लगवाएं और वैक्सीनेशन पर विशेष तरीके से ध्यान रखें। तो किसान साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है हर्षित और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Desh Ka Kisan. तो किसान साथियों, आज का जो हमारा वीडियो रहेगा आलू,टमाटर और गोभी, इसके ऊपर हमारा वीडियो रहेगा। इसके अंदर जो रोग है, झुलसा रोग वगैरह टमाटर और गोभी के अंदर, आलू के अंदर भी काफ़ी देखने को मिल रहा है। अभी बहुत सारे किसान साथियों को इस रोग के कारण काफ़ी जूझना पड़ रहा है कि क्या क्या मतलब क्या सावधानियाँ रख सकते हैं हम इस रोग को लेके। और गोभी की बात करें तो इसके अंदर भी काफ़ी रोग देखने को मिल रहा है, काफ़ी कीट वगैरह परेशान कर रहे हैं और काफ़ी नुकसान भी हो रहा है फसल का। इसके बारे में हम वीडियो में चर्चा करेंगे, इसकी रोकथाम, इसकी इलाज को लेके या फिर इसकी सुधार को लेके क्या क्या हम उपयोग कर सकते हैं, क्या क्या टेक्निकल का ध्यान रख सक रख सकते हैं, इसका हम पूरे वीडियो में देखेंगे। तो किसान साथियों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं, चलिए देखते हैं। तो आइए किसान साथियों, जान लेते हैं कि आलू और टमाटर के अंदर झुलसा रोग के निवारण के लिए हम क्या उपयोग में ले सकते हैं और क्या क्या सावधानियाँ रखें और कौन से टेक्निकल का हम उपयोग करें। तो किसान साथियों, बात करते हैं आलू और टमाटर के ऊपर। तो किसान साथियों, इसके कारण की हम जो बात करें, जो हमारा झुलसा रोग है आलू और टमाटर के अंदर ये के आ, जो फसल है इसके अंदर किस कारण से आता है झुलसा रोग, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आ, जो अपना वायुमंडल है या फिर हम बात करें कि आ, अभी का जो माहौल चल रहा है, ठंड का जो माहौल चल रहा है, इसके अंदर काफ़ी नमी रहती है और इसकी वजह से काफ़ी हम देखते हैं कि वो आ, जो ओस वगैरह जो रहती है इससे भी काफ़ी नुकसान होता है और इसी के कारण ही अपने को झुलसा रोग का जो जो रोग है इसको हमारी जो फसल है आलू और टमाटर इसके अंदर देखने को मिलता है। तो ये अपना एक कारण हो सकता है कि झुलसा रोग इस कारण से भी अपने को देखने को मिल सकता है। तो किसान साथियों, इस झुलसा रोग की वजह से अपनी फसल में क्या क्या नुकसान होता है। अगर जो अपना आलू और टमाटर है इनकी पौधों के अंदर जो पत्ते वगैरह हैं, पौधे मतलब अपना पौधा है ये काफ़ी सूख भी सकता है और हम बात करें तो पीला भी पड़ सकता है और पत्ते जो है पत्ते भी सूख सूख सकते हैं और इसकी वृद्धि जो रहती है वो कम होने लग जाती है और पौधा छोटा रह जाता है और अपने उत्पादन में भी काफ़ी कमी होती है झुलसा रोग की वजह से। हम आगे चलते हुए हम इसकी उपचार के लिए बात करें तो हम इसके अंदर क्या उपचार कर सकते हैं, इसके नियंत्रण के लिए हम क्या उपयोग में ले सकते हैं।
तो किसान साथियों, आलू और जो अपने टमाटर है इसकी फसल में आप इसके नियंत्रण के लिए हम एक अपनी तरफ से एक विशेष तरीके से एक बात को ध्यान रख सकते हैं कि आप मिट्टी के पाले चढ़ाएं। मिट्टी के पाले चढ़ाने से हम इसका फ़ायदे के बारे में जो बात करें तो इसकी जड़ें काफ़ी मजबूत होगी और पौधे की वृद्धि में भी काफ़ी फ़ायदा मिलेगा और आपका पौधा भी काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो करेगा और काफ़ी हद तक आपको अच्छे तरीके से फसल देखने को मिलेगी इस मिट्टी के पाले चढ़ाने से। और आपको इस ठंड के प्रकोप से भी काफ़ी बचाव देखने को मिलेगा। और हम जो झुलसा रोग के बारे में जो हम बात कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर, तो इससे भी काफ़ी आपको नियंत्रण देखने को मिलेगा इस मिट्टी के पारे चढ़ाने से। तो किसान साथियों, समय समय पर आप खेत की निगरानी करें और फसल की निगरानी अवश्य करें और आप समय समय पर और पानी और सिंचाई की विशेष तरीके से ध्यान रखें, तभी आपको अच्छे तरीके से फसल और अच्छे तरीके से आप इसको आप लाभ उठा सकते हैं फसल का। किसान साथियों, उर्वरक का विशेष तरीके से ध्यान रखें कि आपको समय समय पर उर्वरक दें, हद से ज़्यादा नहीं डालें, इससे आपकी फसल बिगड़ सकती है और काफ़ी आपकी फसल पूरी तरीके से चौपट भी हो सकती है। आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में उर्वरक का यूज़ उपयोग ना करें। तो किसान साथियों, आगे बढ़ते हुए हम देख लेते हैं कि इस झुलसा रोग के नियंत्रण के ऊपर हम रासायनिक जो टेक्निकल है इसका हम क्या उपयोग में ले सकते हैं जिससे हम जो अपना झुलसा रोग है इससे हम बचाव कर सकें, इसको नियंत्रण कर सकें। तो थोड़ा आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे कहूँगा कि जो हमारे नए किसान साथी इस वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूरत से ऑन करें ताकि जो आने वाला जो हमारा नया वीडियो रहेगा वो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। तो आइए किसान साथियों, जान लेते हैं कि आलू और टमाटर के अंदर जो अपना झुलसा रोग है इसका नियंत्रण हम रासायनिक तरीके से किस तरीके से कर सकें। तो किसान साथियों, पहले नियंत्रण की जो बात करें हम तो इसके अंदर हम कार्बोडिज्म जो एक ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से आप पानी के अंदर उपयोग करके आप छिड़काव कर सकते हैं। इसके अलावा जो हम बात करें तो एक और आप उपाय कर सकते हैं इसके साथ डाईमिथेन एम पैंतालीस दो ग्राम पर प्रति लीटर के हिसाब से आप पानी में घोल तैयार करके आप स्प्रे कर सकते हैं। तो किसान साहब, जो मेरी तरफ से एक सुझाव रहेगा आपके लिए कि अगर आप इस टेक्निकल का आप उपयोग कर रहे हैं झुलसा रोग के नियंत्रण के ऊपर, जो मैंने आपको टेक्निकल बताया अभी पीछे, अगर आप इनका उपयोग कर रहे हैं, इसके साथ आप नीम तेल का आवश्यक करके उपयोग करें, इससे आपको जो कीट लग रहे हैं अपने टमाटर और आलू की फसल में, उससे भी आपको छुटकारा देखने को मिलेगा। और इस झुलसा रोग के अंदर भी आप इसका उपयोग कर रहे हैं इन टेक्निकल के साथ, तो आपको भी इसमें काफ़ी हद तक इसका लाभ देखने को मिलेगा। तो किसान साथियों, आगे बढ़ते हुए हम बात कर लेते हैं जो अपनी गोभी की फसल है, इसके अंदर जो हमारे जो कीट है, जो पत्ते खाने वाले जो कीट है, इसके ऊपर आप नियंत्रण कैसे ला सकते हैं। आप इसके नियंत्रण के लिए स्पेनोसेट जो अपना एक एक एम एल है, इसका आप तीन लीटर पानी में आप घोल घोल तैयार करके आप छिड़काव कर सकते हैं जो अपना पत्तियाँ पत्तियों के अंदर जो रोग है, जो कीट लग रहे हैं, इसके नियंत्रण के लिए। तो किसान साथियों, आप समय समय पर गोभी की जो फसल है इसके अंदर आप सिंचाई का अवश्य ध्यान रखें और निगरानी करते रहें और कीट वगैरह या फिर कोई रोग वगैरह है इसका आप समय समय पर ध्यान रखें और समय समय पर छिड़काव करें। इससे आपको काफ़ी हद तक और काफ़ी अच्छे तरीके से फसल की ग्रोथ और फसल की जो उत्पादन मात्रा है वो काफ़ी अच्छी तरीके से देखने को मिलेगी। और आप जो अपनी उर्वरक है इसका विशेष तरीके से ध्यान रखें इन सब्जियों की फसल के अंदर और ज़्यादा मात्रा में ना लगाएँ उर्वरक, इससे आपको नुकसान भी हो सकता है आपकी फसल को लेके। तो किसान साथियों, हमारी ये जो सब्जी है इसको आप ठंड से बचा सकते हैं। आप समय समय पर आप सिंचाई और जो शाम के समय है या फिर किसी भी समय आप हल्की सिंचाई अवश्य करें और आप खेत के चारों ओर आप आग जलाकर धुआं अवश्य करें, इससे भी आपको काफ़ी ठंड में ठंड से बचाव देखने को मिलेगा आपकी फसल के ऊपर। तो किसान साथियों, मैं यहीं पे वीडियो को करता हूँ अंत। तो आज की जो वीडियो है हमारी फसल के ऊपर, जो अपना आलू,टमाटर और गोभी, इसके आलू और टमाटर की जो हमारी फसल थी इसके अंदर झुलसा रोग के बारे में मैंने आपको बताया, और जो अपनी गोभी की जो फसल इसके अंदर पत्ते काटने वाले जो कीट है इसके नियंत्रण के बारे में मैंने आपको ये टेक्निकल जो बताया है। आ, ये आपको जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हमारे जो नए किसान साथी इस वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें, और चैनल पर नए हैं जो किसान साथी वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और किसान साथियों, वीडियो को यहीं पे करते हैं अंत, लेते हैं आपसे विदा, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी अगली जानकारी जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।